नमस्कार doordarshan uttarakhand देखने वाले सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आपके साथ मैं हूं संध्या सेमवाल। दर्शकों, आज के हमारे कार्यक्रम रोजगार समाचार, जिसके अंतर्गत हम चर्चा करते हैं विभिन्न विभागों द्वारा जारी की गई विज्ञप्तियों के बारे में, जो जारी की जाती हैं केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा। तो चलिए बात करते हैं आज की पहली विज्ञप्ति के बारे में। इंडियन आयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड द्वारा नॉन एग्जीक्यूटिव के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं चार सौ छिहत्तर। शैक्षणिक योग्यता का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आयु सीमा 18 से 26 वर्ष निर्धारित की गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 21 अगस्त 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट I O C L dot com पर विजिट कर सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 1040। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 8 अगस्त 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट S B I dot C O dot in पर विजिट कर सकते हैं। रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा ऑफिसर ग्रेड बी के पद पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 94। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण जल्द ही किया जाएगा। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 16 अगस्त 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट R B I dot O R G dot in पर विजिट कर सकते हैं। सीडेक द्वारा project engineer, project manager, senior project engineer और अन्य विभिन्न पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 135। BE, BTech, ME, MTech, post graduation और पीएचडी में डिग्री धारक सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा का निर्धारण प्रत्येक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 16 अगस्त 2024। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट सीडेक डॉट इन पर विजिट कर सकते हैं। टीएचडीसी द्वारा एग्जीक्यूटिव के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 55। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 16 अगस्त 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट T H D C dot C O dot in पर विजिट कर सकते हैं।
रेलवे रिक्रूटमेंट सेल द्वारा अप्रेंटिस के पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 2424। हाई स्कूल और आईटीआई डिग्री धारक वे सभी युवा जिनकी आयु सीमा 15 से 24 वर्ष हो आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 15 अगस्त 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट rrccr.com पर विजिट कर सकते हैं। आईटीबीपी द्वारा कांस्टेबल और ट्रेड्समैन के पद पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 143। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 26 अगस्त 2024। आवेदक इनकी ऑफिशियल वेबसाइट itbpolice.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। आरआरबी द्वारा विभिन्न पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 7,951। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण 30 जुलाई 2024 को किया जाएगा। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 4 अगस्त 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट indianrailways.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन नेवी द्वारा Indian navy civilian entrance test के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 741। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 2 अगस्त 2024। आवेदक इनकी ऑफिशियल वेबसाइट joinindiannavy.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। इंडिया पोस्ट सर्किल द्वारा ग्रामीण डाक सेवक के पद पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं चौवालीस हजार दो सौ अट्ठाईस। हाई स्कूल पास वे सभी युवा जिनकी आयु सीमा 18 से 40 वर्ष हो आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 5 अगस्त 2024। तो दर्शकों, ये थी आज की हमारी रोजगार से संबंधित कुछ विज्ञप्तियां। उम्मीद करते हैं आज का हमारा ये अंक आपके भविष्य को लेकर जानकारीप्रद होगा। कार्यक्रम से जुड़ी कोई भी राय या जानकारी अगर आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ हमारे YouTube channel DD Uttarakhand को सब्सक्राइब कर जुड़ सकते हैं और साथ ही आप हमारे Facebook पेज doordarshan uttarakhand को लाइक कर सकते हैं और दे सकते हैं अपने सुझाव। अब मुझे यानी संध्या सेमवाल को अभी के लिए दीजिए इजाज़त। जल्द मुलाकात होगी रोज़गार समाचार के एक और नए अंक में रोज़गार संबंधी कुछ और नई विज्ञप्तियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।